लोटस आयरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे बजन घटाने के लिए बेहत फाइदेमंद है ब्रेड और धाई से बना पोहा जाने इसकी दिसीपी और खाने के फाइदे तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो आज कल बजन घटाने के लिए लोग तरह तरह के नुश्के आजमाते हैं इसके बाद भी कई बार सही रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है बजन घटाने के लिए डाइट पर कंट्रोल लगना बेहत जरूरी होता है इसके लिए आपको सिमित मात्रा में और पोशक तत्तों से भरपूर आहर लेनी चाहिए बजन घटाने के लिए ब्रेड और दही से बना पोहा खा सकते हैं इसे खाने से नाकेवल फाट कम होता है बलकि सरीर भी लंबे समय तक इनर्जेटिक बना रहता है ब्रेड और दही से बना पुहा कैसे बनाएं यह पुहा बनाने के लिए आपको 4-5 मल्टी ग्रेड और 1 कप दही लेनी है इसके बाद आपको हरी मिर्च और धनिया लेना है अब सभी सब्मगर्य को अच्छे से मिला लें आनि मिक्स कर लें और इसमें नमक मिला लें अब आपको एक पैन में एक चमश तेल डालकर उसे गरम करना है इसमें आदा चमश जीरा आदा चमश सरसों डालें आप इसमें सूखी लाल मिर्च कड़ी पत्ते और दो प्याज बारिक कटकर डालना है अब हलका लाल हो जाने के बाद आप सभी समगने को पैन में डाल देना है तो लिजिए आपकी डिस्ट तयार है बजन घटाने में कैसे फाइदेमन है यह बजन घटानी के लिए आप इस पोहे को खा सकते हैं यह पोहा फैट बर्नर की तरह काम करता है इसे खाने से आपको लंबे समय तक भूग का एसास नहीं होता है जिससे आप ओबरीटिंग करने से बच जाते हैं और बजन आसानी से कम होता है इसके लिए आपको मल्टी ग्रेंड बुरिट का ही इस्तेमाल करना है नास्ते के तौर पर आप इस डिस्क को खा सकते हैं ब्रेट दही पोहा खाने के फाइदे लिए कई तरीकों से फाइदमन साबित होता है ब्रेट दही पोह में कैल्सियम की मात्रा होती है इसे खाने से हड्डियां स्वस्क रहती हैं और कमरदर्थ से भी आराम मिलता है यह पोह कलोरी में काफी कम होता है जिसे खाने से बजन आसानी से कम होता है इसे खाने से पेट से जुड़ी समस्या हैं जैसे गायस अपच आज की समस्या कम होती है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं धन्वाग